नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव राज आपका स्वागत करता हूं Takshshila Tutorials के ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ के Physics के चैप्टर नंबर सात के बारे में, जिसका नाम था प्रत्यावर्ती धारा। इसमें दोस्तों हम लोग Lecture 7.9 तक कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग बात करेंगे Lecture 7.10 के बारे में। ओके दोस्तों, आज के सेशन का पहला टॉपिक है विश्लेषणात्मक विधि द्वारा एलसीआर परिपथ का हल। मतलब मैंने आपको बताया था एलसीआर परिपथ के हल हम लोग दो तरह से कर सकते हैं। पहला तरीका था कला चित्र के माध्यम से एलसीआर परिपथ का हल, जो कि हम लोग लास्ट वाले लेक्चर में देख चुके थे। आज हम लोग बात करेंगे विश्लेषणात्मक विधि द्वारा एलसीआर परिपथ का हल। ठीक है, तो उसके लिए हमको करना क्या होगा, इस वाले तरीके में हमको इक्वेशन बनानी पड़ेगी, उसको सॉल्व करना पड़ेगा और फिर हम लोग बताएंगे कौन अग्रगामी है और कौन पश्चगामी है। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो अब यहाँ पे सबसे पहले तो हमने जो समीकरण दो बनाई थी, आपको याद होगा, आ, कला चित्र द्वारा एलसीआर परिपथ का हल, इस हेडिंग के जस्ट पहले हमने आपको एक समीकरण नंबर दो बनाई थी, <clears throat> वहां पे उसका हम लोग यूज करने वाले हैं। ठीक है, समीकरण दो से, ठीक, क्या था समीकरण दो? समीकरण दो में बोला गया था कि L into D I by D T, ठीक है, Q अपॉन में C, I R plus Q upon C, ठीक है, ये क्या किसके बराबर था, V बराबर V naught sine omega T के। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर टू थी। ठीक है, अब इसको लेके हम लोग आगे बढ़ेंगे दोस्तों। देखिए, हमें पता है दोस्तों कि I बराबर कितना होता है, dq by D T होता है। भाई आवेश प्रवाह की दर को ही तो धारा कहते हैं ना, तो इसी हिसाब से हम अगर यहाँ पे लिखेंगे di by D T, तो di by D T कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा डी टू क्यू अपॉन में डी टी टू। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। चलिए भाई ओके, अब क्या करेंगे, समीकरण दो में से पुट कर देंगे, रखिए इसको, कितना हो जाएगा L और di by D T, ये हो जाएगा डी टू क्यू अपॉन में डी टी टू। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। प्लस आई, आई की जगह रखेंगे d Q by D T, ठीक है, जो कि यहाँ पे वैल्यू हमने निकाली थी डी क्यू अपॉन में डी टी, ठीक, प्लस क्यू अपॉन सी, तो ये हो गया क्यू अपॉन में C is equal to V naught sine omega T. ठीक है भाई, चलिए अब आपको दिख रहा होगा यहां पे इक्वेशन नंबर थ्री हो गई। ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये जो इक्वेशन नंबर दो बनी है वो है क्या, वो बिल्कुल प्रणोदित कंपन के समीकरण से मैच करती है। आपने ग्यारहवीं क्लास में एक चैप्टर पढ़ा होगा दोलन, उसमें विभिन्न प्रकार के दोलनों के बारे में आपने जानकारी प्राप्त की होगी। उसमें से एक प्रकार का दोलन होता है प्रणोदित कंपन या प्रणोदित दोलन। तो अगर हम बात करते हैं प्रणोदित दोलन की, तो प्रणोदित कंपन या प्रणोदित दोलन की जो समीकरण होती है वो बिल्कुल इसके जैसी होती है, है ना। और उसका जो हल निकल कर आता है वो कितना आता है, y बराबर y naught sine omega t plus theta के रूप में निकल कर आता है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, जब इस समीकरण की, इस समीकरण का जो रूप है वो प्रणोदित कंपन के समीकरण से मैच कर रहा है, तो इसका हल भी प्रणोदित कंपन के समीकरण के हल के जैसा ही होगा, ठीक है। तो इसी के आधार पे, प्रणोदित कंपन के समीकरण के हल के आधार पे इस समीकरण का एक हल हम लोग मान सकते हैं, Q बराबर Q naught sin omega t plus theta, ठीक है। एक इसका ये हल हम लोग मान सकते हैं, ठीक। साइन Q बराबर Q naught sine omega t plus theta, यहां पे रख दीजिए, ठीक है, इसको यहां पे आप पुट कर दीजिए, ठीक। तो कितना हो जाएगा देखिए, ये हो गया, और यहां से हम इसका मान निकाल लेते हैं, d Q upon d t, d Q upon d t कितना हो जाएगा दोस्तों, d Q upon d t, इसका समाकलन, इसका अवकलन करिए, साइन का हो जाएगा कॉस और एक ओमेगा बाहर निकल आएगा, तो ये हो जाएगा क्यू नॉट ओमेगा और ये हो गया कॉस, ठीक है, cos omega t plus theta, ठीक। और आप यहां से ये निकाल लीजिए डी टू क्यू अपॉन में डी टी टू, क्यों निकाल रहे हैं क्योंकि यहां पे जरूरत पड़ेगी ना इसकी, ठीक है भाई। चलिए तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कॉस का फिर से एक बार अवकलन करिए तो आएगा माइनस साइन, तो ये माइनस का क्यू नॉट ओमेगा स्क्वायर और ये हो गया साइन ओमेगा टी प्लस का थीटा, ठीक है भाई। अब क्या करेंगे, समीकरण तीन में सारी वैल्यूज पुट करनी है, ठीक। समीकरण तीन में सारी वैल्यूज रखिए, एल अपनी जगह पे है, ठीक है, और क्या हो जाएगा d two Q upon d t two की जगह पे ये वाली वैल्यूज रखनी है, ठीक है, कितनी, माइनस का क्यू नॉट ओमेगा स्क्वायर और ये हो जाएगा साइन, ठीक है, और अंदर बनेगा ये ओमेगा टी प्लस का थीटा, ठीक। चलिए भाई, अब ये ब्रैकेट हो गया बंद, ठीक। अभी क्या है, यहां लगाया प्लस आर और d Q upon d t की वैल्यू कितनी है, क्यू नॉट ओमेगा, और ये बन जाएगा cos omega t plus theta, cos omega t plus theta, ठीक है। चलिए भाई, आ, अब बात करते हैं हम लोग ये लास्ट वाले टर्म की, ठीक है। तो Q अपॉन C, तो Q को हम लोग एज इट इज रहने देंगे नहीं, लेकिन Q की ये वाली वैल्यू इसको एक्सपेंड करके लिखेंगे, ठीक है। Q बराबर Q naught sine omega t plus theta, ठीक है, और अपॉन में C is equal to क्या है दोस्तों, V naught sine omega t. अभी देखिए क्या करना है दोस्तों, इसको अरेंज करना है, ठीक है। तो अभी मैं इसको रफ करता हूं, ठीक है। अब देखिए यहां पे हमको करना क्या है, इन तीनों टर्म्स को ध्यान में देखिए, ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे ओमेगा क्यू नॉट कॉमन है, क्यू नॉट कॉमन है, क्यू नॉट कॉमन है, ठीक है। अब यहां से हम क्या करेंगे, क्यू नॉट ओमेगा बाहर लेंगे, तो क्यू नॉट ओमेगा बाहर निकालेंगे तो जरा ध्यान रखिएगा, यहां तो क्यू नॉट ओमेगा है, निकल आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस में बचेगा एक ओमेगा बचेगा, एल बचेगा, और ये हो गया साइन omega t plus theta, ठीक है। अच्छा अभी देखिए यहां से ओमेगा और क्यू नॉट बाहर निकल गया तो बचा क्या, यहां बचा केवल R cos omega t plus theta. और यहां देखिएगा यहां तो क्यू नॉट था, ओमेगा नहीं था, तो क्या करेंगे, ओमेगा कॉमन चला गया है तो एक ओमेगा यहां पे अपॉन में आ जाएगा, कितना बचेगा, ये बचेगा sine omega t plus theta upon में ओमेगा सी, ठीक है, और इक्वल में क्या चलेगा, V naught sine omega t, ठीक। अब देखिए यहां से थोड़ा टर्म को हमें अरेंज करना है केवल, ठीक है। ओमेगा एल जो है वो एक्सएल बन जाएगा, ये बन गया एक्सएल और ये हो गया sine omega t plus theta, ठीक है। ये हो गया, आर को अपनी जगह रहने दीजिए, R cos omega t plus theta, ठीक है। और यहां आइए वन अपॉन ओमेगा सी क्या बन जाएगा, एक्स सी बन जाएगा, ये हो गया एक्स सी और ये हो गया sine omega t plus theta, ठीक है। और ये ब्रैकेट बंद हो गया और यहां पे हम लोग लिख देंगे इक्वल में क्या है, V naught sine omega t, ठीक है। अभी देखिए क्या करना है हमें, अब हमें यहां से देखिए एक्सएल और एक्ससी के पास जो मल्टीप्लाई में लिखा है sine omega t plus theta, sine omega plus theta, ये कॉमन है, बाहर निकाल लीजिए, क्यू नॉट ओमेगा बाहर है वो अपनी जगह रहेगा, ये हो गया X C minus X L, ठीक है, ब्रैकेट बंद, और यहां बन जाएगा sine omega t plus theta, ठीक है, ये हो गया, ठीक। प्लस में कितना हो जाएगा R cos omega t plus theta, ठीक है, और इसी के साथ ब्रैकेट बंद, और यहां पे हो गया V naught sine omega t अपनी जगह पर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा अभी हमको करना क्या है, जेड से मल्टीप्लाई जेड से डिवाइड, तो क्यू नॉट ओमेगा जेड, ठीक है, इज इक्वल टू कितना बन जाएगा, एक्स सी माइनस एक्स एल, ठीक है, अपॉन में जेड बन जाएगा sine omega t plus theta. और इधर आइए, ये हो गया, यहां पे जेड से मल्टीप्लाई किया है तो जेड से डिवाइड करेंगे तो दोनों टर्म्स में डिवाइड करना पड़ेगा, तभी ये कॉमन लेके इसको कैंसिल कर पाएगा, ठीक है। ये हो गया cos omega t plus theta, ठीक है, और इसको हम लोग बोल रहे हैं V naught sine omega t, ठीक है दोस्तों। अच्छा अभी हम इसको क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन तक बन गई थी, ये क्वेश्चन नंबर चार हो गई, ठीक है। अभी हमें यहीं पे स्टॉप करना है, ठीक, और इसके आगे हम लोग बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले हमें इन टर्म्स को रिजॉल्व करना है, ठीक है दोस्तों। जरा इस वाले ट्रायंगल को देखिए, इसमें साइन कॉस टेन सब लगा दीजिए। अगर हम इसमें साइन फाई लगाएंगे तो साइन फाई लगाने पर हमें क्या मिलेगा, साइन फाई लगाने पर हमें मिलेगा VL difference VC upon में वी, ठीक है। इसको सॉल्व करने पर क्या आएगा दोस्तों, XL डिफरेंस XC अपॉन में Z, ये आएगा साइन फाई, ठीक। अगर हम इसमें कॉस फाई लगाते हैं तो कॉस फाई लगाने पर कितना आएगा, कॉस फाई लगाने पर वी आर अपॉन में वी, इसका मतलब ये आएगा आर अपॉन जेड, ठीक है। अगर हम इसमें टेन फाई लगाते हैं दोस्तों तो टेन फाई लगाने पर क्या मिलेगा, टेन फाई लगाने पर जो होगा वो V L difference V C upon में वी, यानी कि XL difference XC upon में अपॉन में वी आर, ठीक है, अपॉन में आर, ये मिलेगा दोस्तों, ठीक। अब आप समझ पा रहे होंगे कि यहां क्या बनेगा, यहां XL difference XC upon Z sine phi के बराबर है, तो यहां पे वही चीज तो बन रही है, यानी ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा साइन फाई, ठीक है, और ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा कॉस फाई, ठीक। इसको मैं रफ करता हूं और आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों XC minus XL upon Z, और यहां क्या लिखा है, XL डिफरेंस XC का मतलब ही होता है जो बड़ा हो उसमें से छोटे वाले घटा दीजिए। XC minus XL upon Z ये साइन फाई के बराबर बन जाएगा, तो ये हो जाएगा क्यू नॉट ओमेगा जेड और यहां बन जाएगा ये साइन फाई, ठीक है, ये बन गया है साइन फाई इनटू में, और ये क्या हो गया है, ये हो गया है sine omega t plus theta, sine omega t plus theta, ठीक है, प्लस अब देखिए R by Z, R upon Z किसके बराबर होगा, R upon Z cos phi के बराबर है, तो ये बन जाएगा कॉस फाई, ठीक है, और इनटू में यहां देखिए ये क्या लिखा है, cos omega t plus theta को हम एज इट इज उतार देंगे, और ये बन जाएगा V naught sine omega t, ठीक है, ठीक है। देखिए दोस्तों ये साइन ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, sine A into sine B फिर plus cos A into cos B, ठीक है, और ये फॉर्मूला पूरा पैक हो गया साइन ए माइनस बी में, और ये बन जाएगा V naught is equal to sine omega t, ठीक। अभी देखिए करना क्या है हमको, ठीक, अब हमको कंपेयर करना है दोनों, ये क्वेश्चन नंबर पांच हो गई, दोनों पक्षों में तुलना करने पर, ठीक है, करिए तुलना, कितना हो जाएगा V naught is equal to Q naught omega Z हो जाएगा, ठीक है। और आपको पता है अगर हम we not upon Z करते हैं तो V naught upon Z is equal to Q naught omega हो गया है, ठीक है। अच्छा वी नॉट अपॉन जेड क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आई नॉट, आई नॉट बराबर omega naught into Q naught into omega हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गए भाई। चलिए अभी हमको और क्या करना है, कंपेयर इनका इनका भी तो होगा, ये वाला एंगल इसके बराबर होना चाहिए, यानी कि omega t plus theta माइनस का phi is equal to omega. तो यहाँ तुलना करने से पहले हमको एक चीज और करनी पड़ेगी, हमको ध्यान देना होगा ये कॉस में है और ये साइन में है, तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, या तो इसको साइन में बना ले या तो इसको कॉस में बना ले। चलिए तो अगला स्टेप हम इसके लिख सकते हैं क्यू नॉट ओमेगा जेड, और ये बन जाएगा हमारा साइन, ठीक है, और आप इसे क्वेश्चन नंबर पांच मानिए, ठीक। अब दोनों पक्षों में तुलना करिए, दोनों पक्षों में तुलना करने पर क्या होगा दोस्तों, Q naught omega Z is equal to कितना बन रहा है, वी नॉट बन रहा है। तो यहां से Q naught into omega is equal to कितना होगा, वी नॉट अपॉन जेड होगा। दोस्तों विभव बटे प्रतिबाधा क्या बनेगी, धारा बनेगी, और ऊपर वी नॉट लिखा है तो धारा का अधिकतम मान बन जाएगा, यानी कि I naught is equal to कितना होगा, Q naught into omega, equation number छह, ठीक। अभी देखिए इनकी इनकी तुलना करिए तो कितना हो जाएगा, omega t is equal to pi by two plus omega t plus theta minus का फाइव, ठीक है। अब यहां से देखिए ओमेगा टी से ओमेगा टी कैंसिल हो जाएगा, और यहां से हम क्या करेंगे, थीटा का मान निकालिए जरा, तो theta theta is equal to कितना आएगा, थीटा इज इक्वल टू आ जाएगा फाइव माइनस का पाई बाई टू, ठीक है। अब ये हो गई हमारी क्वेश्चन नंबर सात। अब हमको करना क्या है, जहां आपने समीकरण का हल माना था Q बराबर Q naught sine omega t, उसी में जाइए और मान रख दीजिए, ठीक है। तो यहां लिखेंगे, परंतु भाई Q बराबर कितना था, Q naught sine omega t plus theta था ना, अब उस थीटा की जगह पे ये वैल्यू पुट करनी है, तो कितना हो जाएगा, Q is equal to Q naught sine omega t को अपनी जगह लिखेंगे, थीटा की जगह क्या लिखेंगे, फाई माइनस का पाई बाई टू, ठीक है। अब क्या होगा, ये माइनस साइन पहले कॉमन लीजिए और बाहर निकालिए इसको, ठीक। कितना हो जाएगा, Q is equal to Q naught, तो ये बन जाएगा साइन पाई बाई टू माइनस का फाई और माइनस का ओमेगा टी, ठीक है। और इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक, एक माइनस साइन बाहर आ गया, ठीक, ओके। अभी क्या है, साइन 90 माइनस थीटा क्या बन जाएगा, कॉस थीटा बन जाएगा, तो Q is equal to कितना हो गया, Q is equal to minus का Q नॉट और ये बन गया कॉस ओमेगा टी प्लस का फाई, ठीक। अच्छा अभी हमें धारा निकालनी है, दोनों पक्षों में क्या करिए, अवकलन कर दीजिए, d Q by d t is equal to यहां बन जाएगा माइनस का क्यू नॉट और ये हो गया साइन का अवकलन कॉस होता है, कॉस का माइनस साइन होता है, माइनस माइनस प्लस कर देगा, ये हो गया sine omega t plus phi और एक ओमेगा निकलेगा वो उसके साथ आ जाएगा। दोस्तों क्यू नॉट इंटू ओमेगा मिलके क्या बन जाएगा, आई नॉट बन जाएगा, और ये I is equal to कितना हो गया, आई नॉट हो गया, और यहां से हो गया साइन ओमेगा टी प्लस का फाई, ठीक है।
तो ये तो हो गई धारा की समीकरण, इक्वेशन नंबर आठ। तो दोस्तों आरोपित विभव और धारा की समीकरण को देखकर ये निश्चित हो जाता है, ये क्लियर हो रहा है कि धारा जो है वो विभव की तुलना में फाइव डिग्री अग्रगामी है, क्योंकि धारा की कला ज्यादा है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए औसत शक्ति क्षय का मान निकाल। देखिए दोस्तों, परिपथ में औसत शक्ति क्षय निकालने के लिए हम क्या करेंगे, P bar is equal to V I का बार। ठीक है, अब हमको करना क्या है, यहाँ पे P bar is equal to V की जगह पे हमने कितना विभव लगाया था, V बराबर V naught sine omega T. ठीक है, और I की जगह पे हमने कितना धारा कितनी मिल रही है हमें, धारा मिल रही है I naught sine omega T plus phi. ठीक है, अच्छा अब बार लगाया है सब पे, तो आप भी इस पे बार लगा दीजिए। ठीक है, P bar is equal to V naught और आई नॉट तो कॉमन है बाहर, मतलब कांस्टेंट है, उनका, उनका बाहर निकालने से कोई फायदा नहीं है। ठीक है, तो वो बार साइन के बाहर आ जाएंगे। अच्छा, अंदर क्या बच रहा है, साइन ओमेगा टी बचा है और मल्टीप्लाई में sine omega T plus phi बच रहा है। ठीक है, अब हमें करना क्या है, P bar is equal to V naught I naught, और यहां देखिए ये हो गया है साइन ओमेगा टी और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका sine A cos B, sine A cos B, क्योंकि साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B, cos A यानी cos omega T plus, sorry plus नहीं एन टू होता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा साइन बी। अब कुछ किया नहीं गया है, बस साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला खोला गया है, sine A cos B plus cos A sine B. ठीक, सब पे बार चलेगा। इसके बाद देखिए P bar is equal to V naught I naught तो बाहर है, ब्रैकेट लगा दिया। अभी देखिए इसका अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा साइन ओमेगा टी का, इस पहले वाले टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो sine square omega T into cos phi, इसका बार प्लस, अब साइन ओमेगा टी का मल्टीप्लाई सेकंड वाले टर्म से होगा तो कितना बन जाएगा sine omega T into cos omega T into sine phi. ठीक है, और इन सब का हमें बार लेना है। ठीक, ब्रैकेट बंद। अभी देखिए यहां पे एक लाइन हम लोग और लिख सकते हैं, P bar is equal to V naught का बार, तो वी नॉट आई नॉट तो बाहर है भाई। ठीक है, अभी देखिए कॉस फाई क्या है, कॉस फाई तो कांस्टेंट है, ठीक है, क्योंकि यहां पे ओमेगा जैसी चीजें तो आ नहीं रही है ना, समय आ रहा है। यहां पे देखिए जब ओमेगा टी आता है तो समय तो वेरिएबल है, टी तो वेरिएबल है, वो तो हर समय बदलेगा, तो इस कारण साइन स्क्वायर ओमेगा टी का मान भी बदलेगा। लेकिन दोस्तों कॉस फाई तो फिक्स है, जैसे जैसे समय बीतेगा क्या आर और जेड का मान बदलेगा? नहीं बदलेगा ना। तो कॉस फाई क्या है, कॉमन है, मतलब कांस्टेंट है, कॉस फाई कांस्टेंट है, तो यहां पे उसका बार निकालने से कोई भी फायदा नहीं होगा। तो कॉस फाई बाहर निकाल दिया, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी का औसत मान निकालेंगे, ठीक है। प्लस इधर देखिए यहां पे हम क्या कर रहे हैं, दो से गुणा दो से भाग कर रहे हैं और इसको हमने बना दिया है साइन टू ओमेगा टी का बार, ठीक है। और साइन फाई भी कांस्टेंट है दोस्तों, क्योंकि देखिए जरा साइन फाई बराबर XL difference XC upon Z, समय के साथ ना तो एक्सएल चेंज होगा ना एक्ससी चेंज होगा ना जेड चेंज होगा, तो इसलिए साइन फाई का मान भी कांस्टेंट है, ठीक है, उसका भी औसत मान निकालने से कोई फायदा नहीं। आइए अब हम लोग यहाँ पे इसको देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। P bar is equal to कितना आएगा, वी नॉट आई नॉट, ठीक। अंदर आइए, यहां पे देखिए साइन स्क्वायर ओमेगा टी का औसत मान कितना होता है, वन बाई टू, तो यहां पे हमें वही लेना है और ये जो है कॉस फाई वो अपनी जगह पे रहेगा इंटू में वन बाई टू। और इधर आइए साइन टू ओमेगा टी का औसत मान जीरो होता है, तो इसको लिखने से कोई भी फायदा नहीं है, ये तो जीरो ही रहेगा ना, तो ये हो गया P bar is equal to V naught, और ये देखिए V naught I naught cos phi, ठीक है, अपॉन में लिखा है टू, इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं P bar is equal to V naught upon under root two multiplied by I square I naught upon under root two multiplied by cos phi, ठीक है। तो ये क्या बन गया, P bar is equal to V naught upon under root two को हम लोग लिख सकते हैं V R M S into I naught upon under root two को लिख सकते हैं I R M S, और कॉस फाई को हम लोग लिख सकते हैं कॉस फाई, ठीक है। तो यहां से जो फॉर्मूला निकल के आया दोस्तों, ये सब देखिए एलसीआर परिपथ आपने जितने फॉर्मूले पढ़े केवल उन्हीं को याद रखिए। अगर आपको एलसीआर परिपथ के फॉर्मूले याद हैं तो आप किसी भी एलसीआर के अलावा छह अलग टाइप के भी जितने भी परिपथ आपने पढ़े हैं सभी परिपथ के लिए आप फॉर्मूला तुरंत निकाल सकते हैं, अगर आपको एलसीआर परिपथ का फॉर्मूला याद है तो, ठीक है। तो आपको केवल एलसीआर परिपथ का फॉर्मूला ही याद करना है। अगर एलसीआर परिपथ का फॉर्मूला याद कर लेते हैं तो बचे हुए छहों परिपथ के लिए आप फॉर्मूले खुद बना सकते हैं, उनको अलग से रटने की या याद करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ओके दोस्तों, ये टॉपिक समाप्त होता है। अब हम लोग इस टॉपिक से जुड़ा एक क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों अब हम लोग अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, एक एलसीआर परिपथ जिसमें एल बराबर दो हेनरी, सी मतलब की धारिता बराबर बत्तीस माइक्रोफैरेड और आर यानी प्रतिरोध दस ओम है, ठीक है, में 200 वोल्ट्स, देखिए बिना बताए विभव का मान दे रहा है, मतलब ये आरएमएस मान है, वीआरएमएस का मान दिया है, ठीक है। 200 वोल्ट्स 50 हर्ट्ज आपूर्ति लगाई जाती है। परिपथ में धारा का आरएमएस मान ज्ञात कीजिए एवं परिपथ में धारा एवं विभव के मध्य कलांतर ज्ञात कीजिए। दोस्तों हमने आपको बताया था कि I बराबर V अपॉन Z होता है, ठीक है। अगर आपको I का आरएमएस मान चाहिए यानी I RMS चाहिए तो क्या करना होगा, V RMS को Z से भाग करना होगा। लेकिन V RMS तो आपके पास है, आपके पास Z नहीं है, लेकिन इसलिए आपको सबसे पहले Z निकालना चाहिए, ठीक है। तो आइए परिपथ का परिपथ की प्रतिबाधा Z is equal to कितना होता है, अंडर रूट में R square plus X L difference X C का होल स्क्वायर होता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे यही करना है, तो Z is equal to under root में यहाँ पे लिखिए आर स्क्वायर और आ, इसको लिख सकते हैं हम लोग ओमेगा एल, ठीक है, इसको हम लोग लिख सकते हैं ओमेगा एल का omega L difference one upon omega C का होल स्क्वायर, ठीक है भाई। चलिए अभी z is equal to, इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करना पड़ेगा मुझे, ठीक है, आर स्क्वायर को ऐसे लिखते हैं, इसको लिख देंगे टू पाई एफ, हम्म आवृत्ति दी है ना पचास हर्ट्ज, मतलब देखिए आवृत्ति दी है पचास हर्ट्ज तो ये एफ का मान है, अगर कोणीय आवृत्ति दी होती तब आप समझिए कि आपको ओमेगा का मान दिया गया है, ठीक है, ये आपको एफ या एन का मान दिया है, एल हो गया, ठीक है, डिफरेंस, और यहाँ पे दोस्तों डिफरेंस मुझे पता नहीं कौन ज्यादा कौन कम, तो हम यहाँ पे माइनस ही ले लेते हैं, ठीक है, ये माइनस ले लिया one upon two pi N और ये हो गया सी, ठीक, इसका हो गया स्क्वायर। अब आइए केवल वैल्यू रखनी है और कैलकुलेट करना है, ठीक। चलिए आर की वैल्यू कितनी है दस, दस का स्क्वायर करेंगे दोस्तों यहाँ पे प्लस, ठीक है, ये हो गया two into three point one four, pi की वैल्यू हो गई, एन की वैल्यू कितनी है पचास और एल की वैल्यू कितनी है दो। दोस्तों ध्यान रखिएगा सारी एमकेएस वैल्यू रखेंगे, ठीक है, सीजीएस वाली वैल्यूज नहीं रखनी है। माइनस वन अपॉन टू पाई की value three point one four, N की वैल्यू फिफ्टी और सी की वैल्यू कितनी है बत्तीस माइक्रोफैरेड, तो ये हो गया थर्टी टू माइक्रोफैरेड को फैरेड में बदलेंगे दस की घात माइनस छह लगाएंगे भाई, ठीक है, ठीक। अच्छा अभी यहां देखिए कितना बनेगा, Z is equal to under root ये हो गया सौ, ठीक है, प्लस इधर देखिए ये बनेगा छह सौ अट्ठाईस और डिफर माइनस, ठीक है, ninety nine point five nine और इसका स्क्वायर। और यहां से देखिए Z का मान कितना निकल आएगा, इसको ज्यादा सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन आप देखेंगे सब कैलकुलेटिव होंगे, सब कैलकुलेटिव होंगे, तो हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, अपना दिमाग लगाना है कि कैसे कैलकुलेशन को इजी करें, ये भी ध्यान रखना है हमें, ठीक है। खैर चलिए, ये अंडर रूट में सौ हो गया, इधर से कितना आएगा, ये करीब करीब हंड्रेड है तो ये पांच सौ अट्ठाईस आ जाएगा, फाइव टू एट। अब इसको ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर वन हमने मान लिया। अब हमें क्या करना है, हमें I R M S निकालना है, तो I R M S is equal to V R M S, ठीक है, अपॉन में जेड, और यहाँ पे हमारी वैल्यू हम निकाल ही चुके हैं, वी आर एम एस हमें दिया हुआ है दो सौ, ठीक है, तो two hundred divided by आ, ये कितना हो जाएगा, 628 हो जाएगा, तो 628, बस खत्म। ठीक है, ये तो हमारा I R M S का मान हो गया। और यहाँ पे मात्रक लिखना ना भूले, सारा मान एमकेएस में है तो यूनिट भी एमकेएस की होगी। और धारा की एमकेएस यूनिट कितनी होती है दोस्तों, धारा की एमकेएस यूनिट कितनी होती है, क्या होती है, एम्पियर होती है, तो वहां पे हमने एम्पियर लिख दिया। ठीक, अब हमें कलांतर निकालना है, तो कलांतर निकालने के लिए हम टेन फाइव लगाएंगे। Tan phi is equal to XL difference XC upon में आर होता है। ठीक है, और एक्सएल डिफरेंस एक्ससी, ये एक्सएल और एक्ससी तो है जो हमने निकाला था, कितना आया था, 528 आया था, तो ये हो जाएगा 528 और आर का मान है 10, तो यहां से कितना निकलेगा, ये निकलेगा tan phi is equal to, tan phi is equal to कितना हो जाएगा 52.8। ठीक है, और 52.8 डिग्री। ठीक, सॉरी 58.2 है तो वैल्यू है। अगर आपको यहां से एंगल निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा, टेन इनवर्स कितना हो जाएगा 52.8। तो इसी क्वेश्चन के साथ ये सेशन समाप्त होता है। इस सेशन से जुड़े नोट्स प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाके क्लिक कीजिए। ओके दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद।